अक्सर लोग सवाल पूछते हैं, बॉलीवुड आज जिस हालत में है और नॉर्थ ऑडियंस साउथ मूवीज की जो फैन हो गई है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल कौन सी पैन इंडिया फिल्म का था, असली क्रेडिट किसको मिलना चाहिए। देखो बॉस, बाहुबली के साथ जुड़ा था सीक्वल फैक्टर, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा हर कोई जानना चाहता था। तो रॉकी भाई गरुड़ा को मारने के बाद केजीएफ की दुनिया के राजा बन पाएंगे या नहीं, यहाँ भी सीक्वल फैक्टर जिंदाबाद। और आरआरआर को चलाने के लिए सिर्फ एक नाम काफी था, एस एस राजामौली। इनका ब्रांड इंडियन सिनेमा में सबसे ऊपर है। लेकिन पर्सनली अगर आप मुझसे पूछोगे तो मेरा जवाब इससे एकदम अलग होगा। पुष्पा झुकेगा नहीं साला, इस फिल्म का ये डायलॉग फिल्म के अंदर जितना असरदार है उतना ही ज्यादा पावरफुल ये रियल लाइफ में भी है, क्योंकि 2021 में जब पुष्पा रिलीज हुई थी तो सामने बॉलीवुड और हॉलीवुड दोनों मिलकर खड़े थे इसका रास्ता रोकने के लिए, और ऊपर से खुद तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के फैंस ने फिल्म को इग्नोर मार दिया था, उल्टा नेगेटिव रिव्यूज देकर इसका हाइप जीरो करना चाहते थे सब। लेकिन जैसा मैंने बोला, पुष्पा सिर्फ फिल्म में नहीं रियल लाइफ में भी चैंपियन है। और देखो दो साल बाद वही लोग जो इसको घटिया फिल्म बोल रहे थे आज इसकी तारीफों में गाना गा रहे हैं, क्योंकि Pushpa Raj is officially back sir ji. जी हाँ, फाइनली इंतजार खत्म हुआ, allu arjun का comeback is on sir ji. Pushpa 2 का छोटा सा teaser रिलीज हो चुका है और सोशल मीडिया के रिकॉर्ड्स की आग इतनी ऊपर उठेगी, ध्यान से देखो धुआं आपके घर के बाहर भी पहुंच गया होगा। teaser को देखकर एक बात तो पक्की है बॉस, फिल्म का लेवल जितना हम लोग सोच रहे थे उससे तो कई ज्यादा ऊपर होने वाला है। पुलिस से तो पहले ही पंगा चल रहा था, अब तो पुष्पा के फॉलोअर्स भी खड़े हो गए हैं, बच्चा बच्चा टीवी पे उसकी न्यूज देख रहा है। इवन पुष्पा का रूल सिर्फ नेशनल नहीं बल्कि इंटरनेशनल जाने वाला है, इसका भी छोटा सा हिंट छोड़ दिया है teaser में। और फाइनली जब शेर के बगल में पुष्पा का फेस रिवील होता है, लिटरली मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। दो साल का इंतजार वाज रियली वर्थ it. जंगल से ही पुष्पा का राइज शुरू हुआ था, तो फिर रूल करने के लिए जंगल से बढ़िया जगह कौन सी हो सकती है। इस बार मजा आएगा गुरु। पुष्पा का स्टाइल भी जोरदार होगा इस बार। देसी तो ये बंदा पहले से ही था, लेकिन अब खुद का स्टाइल फैशन क्रिएट करेगा जिसके सामने सब कुछ फीका होगा। शेखावत साहब के दर्शन तो नहीं हुए अंदर, लेकिन नाम सुन के ही दिमाग में पुष्पा वर्सेस शेखावत का फेस ऑफ इमेजिन कर लिया मैंने। स्पेशली फर्स्ट पार्ट के क्लाइमेक्स में जिस तरह ये कहानी खत्म हुई थी, इस बार पता नहीं ये दोनों एक दूसरे की क्या हालत करने वाले हैं। देखो भाई, आप पुष्पा को ओवररेटेड बोलो या फिर डम ऑडियंस की देसी गांव वाली मास फिल्म, लेकिन तीन मिनट का ये teaser आपके बड़े बड़े सो कॉल्ड सुपरस्टार की तीन फिल्मों पे भारी पड़ेगा, लिख कर रख लो इस बात को। वक्त आ गया है जब allu arjun को सॉरी बोल देना चाहिए बॉस। मान लो कि पुष्पा को पहचानने में आपसे भारी गलती हो गई, वरना अभी तो सिर्फ छोटा सा teaser आया है, पूरी पिक्चर आना अभी बाकी है मेरे दोस्त, तब कहाँ मुंह छुपाओगे, allu arjun बैंड बजा देंगे सच में। वैसे पुष्पा की सबसे बड़ी पावर यही है कि वो पैन इंडिया वाले टैग को काफी सीरियसली लेते हैं, फिर चाहे वो hindi डबिंग हो या फिर डायलॉग्स और उनकी डिलीवरी। इवन फिल्म का म्यूजिक और allu arjun के इमोशंस को लैंग्वेज बैरियर से ऊपर उठाना, ताकि फिल्म देखने वाला बंदा अपनी लोकल लैंग्वेज में भी सब कुछ फील कर सके। अब teaser में तो बीजीएम पावरफुल लग रहा है, देखना इंटरेस्टिंग होगा इस बार फिल्म के म्यूजिक को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए फिल्म के मेकर्स क्या करते हैं। पर्सनली मुझसे पूछोगे ना तो जो teaser का वाइब फील हुआ मुझे, ज्यादा चौंकिएगा मत अगर पुष्पा डे वन पूरी दुनिया में दो सौ करोड़ का कलेक्शन कर जाए। मुझे नहीं लगता sukumar जो इस फिल्म के क्रिएटर हैं वो किसी भी चीज में कॉम्प्रोमाइज करने वाले हैं। teaser उसका सबसे बड़ा सबूत है। फिल्म का लेवल टोटल के जी एफ।
जैसा हाइप क्रिएट करने वाला है। पुष्पा फैक्टर जब इंटरनेशनल जाएगा तो सच में फिल्म अनएक्सपेक्टेड कमाल कर सकती है। प्लस फिल्म की स्टार कास्ट में इस बार बड़े बड़े सरप्राइजेस भी देखने को मिल सकते हैं। इवन विजय सेतुपति और लेटेस्ट अक्षय कुमार का नाम भी सुनने में आ रहा है। तो अब एक्सपर्ट ओपिनियन वाला टाइम, क्या बोलती पब्लिक? पुष्पा राज भी केजीएफ और बाहुबली की तरह सीक्वल फैक्टर की मदद से इंडियन सिनेमा के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाएगा या फिर फायदा नहीं नुकसान भी हो सकता है? सीक्वल प्रेशर प्लस ढेर सारी एक्सपेक्टेशंस कहीं allu arjun की फिल्म को नीचे तो नहीं गिरा देंगी? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.